स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Technical Dilshad में। इस video में आपको बताऊंगा Rajasthan board class 8 का रिजल्ट कैसे चेक करें 2024 में। और Rajasthan board class 8 का रिजल्ट कुछ ही पलों में जारी होने वाला है। कब रिजल्ट आएगा इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। पहले आप डेमो देख लीजिए कैसे आप Rajasthan board class 8 का result check कर सकते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करेंगे। मैंने अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। अब क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है राजशाला दर्पण रिजल्ट NIC। जैसे ही आप यहाँ पर ये सर्च करेंगे तो आपके सामने ये साइड आ जाएगी। ध्यान रहे आपको सर्च करना है राजशाला दर्पण रिजल्ट NIC। ये सर्च करेंगे तो आपके सामने ये साइड आ जाएगी। आपको यहाँ पर टच करना है। उसके बाद आपके सामने ये पेज आ जाएगा। आप यहाँ पर अपना रोल नंबर डिस्ट्रिक्ट के द्वारा देख सकते हैं या फिर आप by roll number application number के द्वारा आप अपना result check कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर by roll number and application number पर टच करेंगे। उसके बाद नीचे आप यहाँ पर अपना क्लास सेलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ पर क्लास 8 सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना रोल नंबर डालना है। नीचे यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है और एप्लीकेशन नंबर आपके रिपोर्ट कार्ड पर होता है। और अगर आपको एप्लीकेशन नंबर दिखाई ना दे तो हो सकता है आपका रिपोर्ट कार्ड हिंदी में हो। अगर आपका रिपोर्ट कार्ड हिंदी में है तो आपको वहाँ पर क्रमांक संख्या दिखाई देगा, तो वो क्रमांक संख्या आपको यहाँ पर डालना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखाई देगा, जैसे कि ये कैप्चा कोड है seven R E F three G. ये कैप्चा कोड सेम आपको यहाँ पर डालना है। अगर कोई कैप्चा आपकी समझ में नहीं आता है, आप ठीक से नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो आप यहाँ पर रिफ्रेश पर टच कीजिएगा, कैप्चा कोड चेंज हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर सर्च पर टच करने के बाद अपना Rajasthan board class 8 का result check कर सकते हैं। video अगर आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अभी result नहीं आया है, ये मैंने केवल आपको डेमो दिखाया है। अभी यहाँ पर केवल 2023 का दिखा रहा है, लेकिन कुछ ही दिनों में result आने वाला है। मीडिया के अनुसार result मई के तीसरे वीक में आ जाएगा और तीसरा वीक मई का लग चुका है। अब अनुमान ये लगाया जा रहा है 20 मई तक Rajasthan board का result है वो जारी हो जाएगा। और मुझे उम्मीद है आपको ये video पसंद आया है। video अगर आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली इसी तरह की नॉलेजेबल video में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।